आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप के नवा में कैसे talking presentation को बना सकते हैं उसके लिए सबसे पहले आपको एक कोई template लेना पड़ेगा तो three steps में हम बना सकते हैं तो कैसे बनाते हैं make your keniva presentation जिसको जिसका presentation बनाना उसको बना लिए तो हमने एक presentation simple बना लिया आपको सिखाने के लिए कि पहला step क्या है सबसे पहले हम लोग template select करें है fill it up with information you want to share add a chart, photo, graphic element to make your presentation visually pleasing तो हमें क्या क्या इसमें डालना है इसमें chart, photo और video डालना है तो इसके लिए आपको magical लिनू को activate करने के लिए control ही दबाना पड़ेगा जब आप control ही दबाईएगा तो आपके पास देखिए text line जो हम पहले भी आपको बता चुके है arrow, circle जो भी आप दबाते जाएगा वो चीजें बनती जाएंगे और इसको दबाकर आप chart भी ला सकते हैं यहां पर देखिए table भी बना सकते हैं इमोजी भी ला सकते हैं जैसे इमोजी में हम अमने प्रेस किया तो जो भी इमोजी आएगा आप उसमें से कोई एक ला सकते हैं माली जैजी वाला लेगी आपने तो यह देखिए यहां पर यह आ गया तो आप अपने presentation में उसको add कर सकते हैं छोटा बड़ा करके इसके लावा आप यहां पर जब इसको प्रेस करिएगा कंट्रोली तो आप चार्ट भी बना सकते हैं यहां पर देखिए different sticky note बना सकते हैं देखिए sticky note दिया rectangle दिया emoji दिया table दिया है line arrow circle table सारी चीज़ें बना सकते हैं table बनाने के लिए सिर्फ इसको click कर यह देखिए कितनी cell की table आपको बनानी आप बना सकते हैं यह देखिए दो cell की बन गई अभी हमें नहीं चाहिए तो control z कर दिया अब कोई chart बनाना है हमें तो यहां पर जाकर के हम लोग बार chart मानी जे लेते हैं तो वो चार्ट बना के आपको देखोगा तो आप उस चार्ट को पहले से data बनाए रहेगा तो अपने presentation में use कर पाई लेगा अभी चार्ट के अलावा इसमें आप और भी बहुत सी चीज़े बना सकते हैं जिसे line chart आप different symbol आपको जुरत पढ़ती रहती है तो माली जै मैं star चाहिए star पे click करिएगा तो आपको एक पास star आजाएगा जिसका आप color बलर चेंज कर सकते हैं यहां से जाकर कि yellow color ले लिया हमने यहां से color change होगा यह तो font का color है यही से होना चाहिए color को यहां से line का color वो change कर रहा है यहां से change करना पड़ेगा यह हो गया चेंज अब इसी तरह से हम shape हो गया ग्राफिक हो गई वीडियो ला सकते हैं यह एक हम लाएं यहां पर जो भी हम run करें तो आपको दिखेगा आपके सामने भी लाके दिखा जैते हैं यहां से link embed कर सकते हैं जो हमने पहले ही वीडियो में बनाए अगर आपने नहीं देखा तो मेरे पुराने वीडियो देखिए और यहां से वीडियो लाना है तो हम यहां से click करेंगे तो different video जो आपके पास already available होंगे वो आएंगे तो उसमें से अगर आपको किसी को लाना है तो आप ला सकते हैं यहां पर रखिए video हैं तो यहां से आप video ला सकते हैं तो हम यह वाला लाएं अब दूसरा कोई लेते हैं यह वाला मानली जे ले लेते हैं तो यह सारे free video उन्होंने demonstration के लिए रख रखे हैं जो आप अपने presentation में add कर सकते हैं तो इस तरह से आपका talking presentation बनेगा अब क्या करना है दूसरा step adds on to the recording studio तो हमने इसको इसलिए बताया आपको कि आप यह control ही करके magical जितने भी यह symbols आप यूज कर पाईए find and replace इसमें भूल रहे बताना तो छोटे C को बड़े C से हमें replace करना है तो यहां पर देखिए हमारा जो C है छोटा है तो अब इसको यहां पर इसको select किया और यहां पर control E किया और जा करके यहां पर find and replace किया find and replace जब करेंगे तो यह देखिए छोटा C को check कर रहा और replace कर देगा बड़े C से तो यह बड़ा हो जाएगा अब इसके बाद हम लोग second step पे चलते हैं यह recording के second step में हमें क्या करना है studio recording यह देखिए present present and record यहां दिया है add on to the recording studio जिसके लिए recording studio में जाना पड़ेगा तो अगर नहीं दिख रहते हैं थ्री डॉट करके हम उसको देखेंगे नहीं तो recommended नहीं होंगे present and record में जाएगे तो प्रेजेंट उन रिकॉर्ड में जब हम जाएगे तो start recording करने को कहेगा third step में जहां पर हम start recording करने के लिए हमें camera और microphone को set करना पड़ेगा तो अब लोग चलते हैं उसमें देखते हैं और start recording करना पड़ेगा तो recording start हो जाएगी some handy tip भी दी दे रखा है उसमें की pause करने के लिए pause कर सकते हैं आप कुछ देर के लिए अपनी recording को resume कर सकते हो और end recording कर सकते हैं तो तीन चीजें आप अपने recording के साथ कर सकते हैं wait for your recording to upload अब जब recording हो जाएगी तो आपको उसका copy link करना है share करना है और upload करना है जब upload हो जाएगा तो copy link और share हो जाएगा और आपका video with recording त्यार हो जाएगा जिसको आप download भी कर सकते हैं तो चलिए record करके देखते हैं कि वो कैसे presentation को record करता है तो यहां जाएगे presentation में presentation and recording पहले से कोई recording की तो इसको यहां से जाकर के हम लोग इस पे जाएगे यहां पर देखिए आपका recording पहले वाली recording अगर हम delete कर दे recording discarding your recording cannot be undone discard not okay कर दिया पहले वाली recording तो हमने हटा दिया अब go to recording studio जाएगे तो go to recording studio में जाएगे तो यह देखें यहां आ गए तो यहां पर यह कहेगा setup your camera and microphone अब editing में जब यह आपका यहां पर देखिए camera और microphone मार रहा है तो by default वो ले लेगा आपका camera set कर देगा आपकी photo आने लगेगी तो start recording करेगा वो delete कर रहा था पुराना वाला प्रेजेंटेशन बना चुके हैं यहां पर यह देखिया है चार्ड photographic element add करके तो यहां पर यह देखिए सब हमने यह जो वीडियो डाला है यह चल रहाएगा इसके बाद आपने add on to the recording studio अब दूसरा step पर जाएने जहां पर हम लोग हैं already दूसरे step में आकर के हम लोग phone और microphone को हमने activate किया है तो इसके बाद हम लोग third step पर आते है start recording किया जो आपको हम already दिखा रहेंगे start recording हो चुकी है अब यहां पर set up your camera microphone once you are ready click on start above मैं आपने उपको visually दिखा चुकेंगे कैसे उसने microphone और camera को set up किया और get ready in three seconds to record बोल रहा है अब यहां पर जबाएंगे तो इसने तीन टिप दी कि आप pause कर सकते हैं यह देखे pause दिख रहा है यह आप resume कर सकते हैं यहां पर pause करेंगे थोड़ी दिरुख जाएगा resume करेंगे तो फिर से start हो जाएगी recording और end recording करेंगे तो recording end हो जाएगी तो अभी हमें end नहीं करना तो हम लोग आगे बढ़ जाते हैं newer will be able to play video add notes to your designer यहां पर देखे notes हमने पहले ही से दे रखा इसे अलग से नहीं दे रहे wait for your recording to upload make sure to copy the link to your recording and share it with others अब उसके बाद आपकी recording खतम जाएगी तो इसको upload करना पड़ेगा और उसकी copy करना पड़ेगा link को और share करना पड़ेगा तो आप लोग चलते हैं यहां पर आप देखते हैं कहां पहुंचे how was it like recording a camera presentation अब कैसा था यह आपको recording का presentation अगर आपको कोई help चाहिए तो आप हमसे ले लीजे अब इसको end करते हैं और इनका last step हम लोग करते हैं कि आपका जो recording हुई है वो upload कैसे हो रही है upload your recording जब हम लोग करेंगे तो यहां पर यह रेखिए upload हो रही है जो कुछ समय लेगी जब वो upload हो जाएगी तो आपके सामने एक link आजाएगा उस link को आपको copy करना है और जिसको भी आप दिखाना चाहते हैं उसको share करना है अब यह थोड़ा समय ले रहा है uploading में जब वो record कर लेगा तो आपके सामने एक link आजाएगी अब यह देखिए आपका यह download हो गया तो यहां से copy link कर लेजिए और download recording कर देजिए तो यहां से यह जब download हो जाएगा तो हम उसकी recording को play कर सकते हैं कोपी link जो हमने किया था इसको हम लोग अब रन करके देखते हैं यहां पर copy जो link किया था इसको अब हम लोग रन करके देखे हैं यह जब देखे हैं तो तो यहन कर दो आपका देखे हैं अब यहन हमने प्रेजिएशन की देखे है वहां से किस्ती है पर यह दो कि आए चुनु से टैंप्लिश पूलाई यहां पर अपने लिया ते पी टाथ बुक इंफोर्मेशन ने कर शेयर एड चार्ड पोटो ग्राफिक ग्राफिक ग्राइबिन उन्हें को बजाइबेशन हो इसमें से अब उसमें आपको दिखाया था चार्ड पोटो ग्र बतकर कर ग्रांक अब आपको मेरे खाल से रिकौर्डिंग केनवा में आ गई होगी और अगर नहीं आई है तो आप comment में जरूरी किये और अपना केनमा में presentation बनाईए और मेरे को send करिये मेरे official email हमारे channel पे दीवी है और कोई अगर कीवरी हो तो पूचिये और अगर आपको presentation बनवाना हो तो भी आप हमारे channel पे email में बोल सकते हैं So this is all today viewer if you like this information please share and subscribe my channel Rata Nagarwal IT Informer Thank you